देश के अंदर जिस तरीके से विपक्ष के नेताओं को शिकंजे में लेने की कोशिश की जा रही है कि 2024 के चुनाव में किस तरीके से 370 सीटें जीती जाए, ईमान बेईमानी चुनाव में राजनीतिक दलों के लिए कोई मायने नहीं रखता है। अंतरात्मा की आवाज अंतर और आत्मा खुद बना लेना है राजनीति करने वाले लोगों को। लेकिन अब देखिए सियासत में किस तरीके से इंडिया गठबंधन के अंदर नेताओं की बढ़ती संख्या, सड़कों पर उमड़ती भीड़ नरेंद्र मोदी अमित शाह को बेचैन कर रहा है, परेशान कर रहा है। पूरा बीजेपी कुनबा इस कदर बेचैन हो गई है इस भीड़ को देख के, भीड़ में शामिल लोगों को देख के, कि उनको लग रहा है कि उनका मिशन 370 पूरी तरीके से फेल होते जा रहा है। ऑपरेशन लोटस किया जा रहा है पूरे देश के अंदर, राज्यों में विपक्षी पार्टियों के विधायकों को तोड़ा जा रहा है। बिहार में राष्ट्रीय जनता दल को तोड़ा गया, चार विधायक खींचकर बीजेपी उनको लेके चली आई। कांग्रेस के दो विधायक तोड़े गए। झारखंड के अंदर मुख्यमंत्री को तोड़ दिया गया, फोड़ दिया गया, जेल में डाल दिया गया। हेमंत सोरेन को कहा गया कि आपके ऊपर भ्रष्टाचार के मामले लंबित हैं, और वो भी तब जब झारखंड की सियासत से हेमंत ने देश की सियासत का रुख बदलने का ऐलान कर दिया था। बंगाल में कमोबेश उसी प्रकार से नजारा है। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को आठवां सम्मन, अगर आप ईडी के सामने, CBI के सामने नहीं जाते हैं तो आप जेल चले जाइएगा। ये तमाम जांच एजेंसियां हैं वो लोकसभा चुनाव के पहले इस कदर एक्टिव हो गई हैं कि उनका बुलडोजर विपक्ष के नेताओं पर ऐसे चलता है कि ना नेता बचते हैं और ना ही झंडा ढोने वाले कार्यकर्ता। हर कोई बस इस आंधी और तूफान में 370 पाने की चाहत में उड़ते जाते हैं। 400 पार का नारा कैसे पूरा हो, इसकी जोर आजमाइश के बीच विपक्ष के नेताओं को शिकंजे में कसने की कवायद तेज हो रही है। अरविंद केजरीवाल को सम्मन, और अब इधर एक और बड़े लाल टोपी वाले चेहरे पर शिकंजा कसा जा रहा है। और ये शिकंजा मामूली शिकंजा नहीं है, ग्यारह साल पुरानी फाइल को कब्र से निकाली गई है। धूल फाकती फाइल को जब निकाला गया, मेज पर रखा गया, तो उस पर धूल की इतनी मोटी परत पड़ी हुई थी जिसे साफ करते हुए एक नाम दिखाई दिया और उस नाम की अब खोज शुरू हो गई है।
उस नाम से जुड़े तारों की बारीकी से जांच, सम्मन भेज दिया गया। ये सम्मन पूर्व मुख्यमंत्री को भेजा गया है। 2017 में tejashwiyadav के खिलाफ भी इसी तरीके से कार्रवाई हुई थी जब वो डिप्टी सीएम थे। नीतीश कुमार को तेजस्वी का भ्रष्टाचारी चेहरा दिखाया गया और सरकार तोड़ने पर नीतीश को बेबस करना पड़ा। नीतीश कुमार बीजेपी के साथ चले गए, उस मामले में जांच बंद हो गई। इंतजार किया जा रहा था कि वो फाइल फिर तब खोली जाएगी जब फिर नीतीश साथ में आएंगे। नीतीश साथ में आए, गठबंधन का विस्तार हुआ, फाइलें खुली, सामने वाला ईडी और CBI के दफ्तर के बाहर चक्कर लगाते रहा, अंत में सरकार से बाहर हो गया। लेकिन हम आपको अब ले चलते हैं देश के सबसे बड़े राजनीतिक जो क्षेत्र है दिल्ली, जाने का जो रास्ता है वो uttar pradesh के सहारे जाया जाता है। और यूपी की 80 लोकसभा की सीटें जीतने के लिए uttar pradesh के अंदर जो सबसे बड़े विपक्ष का चेहरा है उसे कैसे चारों तरफ से कतर दिया जाए, उसके पंख काटे जाएं, उसको पिंजड़े में डाला जाए, इसकी पूरी रणनीति बनने लगी है। कुछ जो तारीख है वो बता रहे हैं कि वो तारीख इतिहास के पन्नों में दर्ज होंगे। 21 फरवरी को कांग्रेस पार्टी ने ऐलान किया कि वो uttar pradesh के अंदर samajwadi party के साथ मिलकर वो 80 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि गठबंधन के अंदर 80 सीटें बीपी, बीजेपी को टक्कर देने के लिए, बीजेपी को हराने के लिए ये तय किए गए हैं कि 17 सीटें कांग्रेस लड़ेगी और बाकी सीटें कांग्रेस पार्टी, यानी कुल 80 सीटों पर इंडिया गठबंधन चुनाव लड़ेगा। कांग्रेस पार्टी और samajwadi party 80 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और हर सीट पर जीत दर्ज किया जाएगा। इंडिया गठबंधन के ऐलान के साथ ही ये खबर निकलकर सामने आई, बीजेपी के जो अंदरूनी थे, इंटरनल रिपोर्ट जो बीजेपी की थी कि बीजेपी का मिशन 80 फेल होते हुए दिख रहा है, 20 से 25 सीटें जो है वो नुकसान हो जाएंगी। 20 से 25 सीटों का नुकसान बीजेपी के लिए कमर तोड़ने वाली खबर थी। उसके बाद शुरू किया गया विपक्ष के लोगों की सबसे दुखती रग, उनकी पुरानी फाइलों को तलाशने का। 21 फरवरी को ऐलान और अगले 48 घंटे में CBI का जो प्रदेश कार्यालय है वहां के अधिकारियों को एक फोन, एक मैसेज आता है। उसके बाद सब एक्टिव हो जाते हैं, फाइल खोजी जाती है।
और 11 साल पुरानी फाइल अचानक निकलकर बाहर आती है। ये फाइल uttar pradesh के अंदर अवैध माइनिंग से जुड़ा हुआ था। ये इसी प्रकार की फाइल है जिस तरीके के मामले में हेमंत सोरेन फिलहाल जेल में है। झारखंड के मुख्यमंत्री रहते हुए हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया गया था। देश के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी मुख्यमंत्री को हिरासत में लेकर इस्तीफा दिलवाया गया, फिर उनको राजभवन से गिरफ्तार किया गया था। ये बातें सामने आई थी। हेमंत सोरेन को भी पहले विटनेस के तौर पर बुलाया गया था अवैध जमीन से जुड़े मामले में। और अब पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav को, samajwadi party के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको CBI ने सम्मन भेजा है। ये सम्मन 28 फरवरी को भेजा गया है और 28 फरवरी को सम्मन भेजकर अरविंद केजरीवाल के बाद, हेमंत सोरेन के बाद, tejashwiyadav के बाद, लालू यादव के बाद, ममता बनर्जी के भतीजे और उनके परिवार के साथ साथ उनको, उनके बाद विपक्ष के जो दूसरे नेता हैं, जो चेहरा हैं, उन सबको रोकने की जो कोशिश है, उसी कड़ी में akhilesh yadav को सम्मन भेजा गया। और इस सम्मन जो भेजा गया उसमें akhilesh yadav को एज ए गवाह बुलाया गया। दरअसल uttar pradesh की कमान जब samajwadi party के हाथों में थी, akhilesh उसके मुख्यमंत्री हुआ करते थे, उस वक्त ये आरोप लगा था कि एक ही दिन में एक दर्जन के आसपास जो टेंडर है वो निकाले गए थे। उनमें से आधे दर्जन जो टेंडर है उन टेंडरों पर सवाल था। गायत्री प्रजापति, ये जो फोटो भी हम आपको दिखा रहे हैं, गायत्री प्रजापति की पति की फोटो है। दरअसल गायत्री प्रजापति मुलायम सिंह यादव की samajwadi party के सबसे पुराने चेहरा थे और मंत्री हुआ करते थे। खनन विभाग की जिम्मेवारी उनके कंधों पर थी और इस मामले में फिलहाल वो जेल में बंद है। इनके ऊपर आरोप था कि इन्होंने अवैध खनन के मामले में इनकी साठगांठ थी। इनकी गिरफ्तारी के बाद 11 सालों तक ये मामला दबा रहा, लेकिन अब जो जांच के तार है वो निकल के सीधे कहा यह गया कि खनन मामले में मुख्यमंत्री कार्यालय की कहीं ना कहीं संलिप्तता है और इस संलिप्तता में akhilesh yadav किसी ना किसी परिधि में आते हैं। 2019 में भी सम्मन गया था और उस वक्त भी पूछताछ हुई थी। हालांकि उसके बाद यह मामला ठंडा बस्ता पड़ गया था। akhilesh के दावे और उनके समर्थकों का कहना है कि जब जब बीजेपी घबराती है तो कुछ इसी प्रकार से करती है। और केवल ये uttar pradesh और बिहार और दिल्ली की बातें हम नहीं कर रहे हैं, देश भर के अंदर बीजेपी को जब यह लगता है कि वो अपने विरोधियों को रोकने में असफल होते हैं तो इस तरीके के एक्शन देखने को मिलता है। ये विपक्ष के नेताओं का आरोप है। लेकिन अब सवाल ये है कि akhilesh yadav को जिस माइनिंग घोटाले के मामले में या माइनिंग से जुड़े मामले में गवाह के तौर पर बुलाया गया है, दरअसल गवाह के तौर पर बुलाने का मकसद क्या वो हम आपको बता रहे हैं। दरअसल CBI या ED जैसी जो जांच एजेंसियां होती हैं वो आरोपी को बनाने से या किसी व्यक्ति को आरोपी बनाने से पहले उनको डायरेक्ट आरोपी नहीं बताती हैं। डायरेक्ट आरोपी बताए जाने वाले लोगों को सीधे गिरफ्तार कर लिया जाता है पूछताछ के बाद। लेकिन जिनको इस केस में आगे इन्वॉल्व करना होता है उनको गवाह के तौर पर बुलाया जाता है। जैसे अरविंद केजरीवाल को भी गवाह के तौर पर बुलाया गया, मनीष सिसोदिया को पता ही है क्या कुछ हुआ, संजय सिंह के साथ क्या कुछ हुआ। तो इधर जो है हेमंत सोरेन के साथ उनको गवाह के तौर पे ही पहले पूछताछ के लिए बोला गया था कि आपसे कुछ सवाल जवाब लेने हैं, कुछ जानकारी इकट्ठा करना है। हेमंत सवालों को टालते गए और अंत में पूछताछ के बाद उनकी गिरफ्तारी हो गई। अब वही सिलसिला akhilesh yadav के साथ होने जा रहा है। लेकिन अब आपको एक बार फिर से पीछे लेके चलेंगे और बताएंगे कि आखिर ये क्यों हुआ। दरअसल akhilesh yadav जो samajwadi party के अध्यक्ष हैं, उन्होंने यह ऐलान किया कि कांग्रेस के साथ मिलकर वो चुनाव लड़ेंगे uttar pradesh के अंदर। इंडिया गठबंधन जो टूट चुका था, बिखर चुका था, और samajwadi party के अंदर भी बीजेपी के कई ऐसे चेहरे हैं जो स्लीपर सेल का काम करते हैं, जो akhilesh को गुमराह करके, samajwadi party के नेताओं को गुमराह करके बीजेपी की तरफ ले जाते हैं या इंडिया गठबंधन छोड़ने के लिए दबाव डाल रहे थे। उन तमाम सियासी कवायदों के बीच akhilesh yadav ने इंडिया गठबंधन के साथ जाने का फैसला किया और फैसला करने के बाद samajwadi party के अंदर ऑपरेशन लोटस किया गया। राज्यसभा के चुनाव में samajwadi party के आठ विधायक, उनमें कई ऐसे भी चेहरे थे जो samajwadi party से उनकी पहचान थी, उन्होंने साथ छोड़ दिया, बागी हो गए, विरोध कर दिए और वो बीजेपी के टच में चले गए। उन आठ चेहरों में एक और जो चेहरा था, एक और ऐसे विधायक का चेहरा था जो उस दिन वोटिंग के दिन नहीं गई, ये महाराजी देवी का चेहरा था, महाराजी प्रजापति का चेहरा था, गायत्री प्रजापति की पत्नी है, samajwadi party की विधायक हैं। ये पार्टी के खिलाफ एक्शन में थी। आठ जो लोगों की लिस्ट निकली, ये आठ में ये भी शामिल है। और ये akhilesh yadav के टच में नहीं है। जो जानकारी uttar pradesh के अंदर से बताया जा रहा है कि ये CBI के एक्शन वाले पूरे प्लान से इनको जानकारी थी और ये अपने परिवार, अपने पति को बचाने के लिए लंबे समय से वो जेल में बंद है। अब उनकी रिहाई का रास्ता उम्मीद के तौर पर इनको दिखा है और हर कोई चाहता है कि अपने लोग जेल से बाहर आए। बिहार में भी यही हुआ। अनंत सिंह को जेल से बाहर निकालने के दिशा में एक रास्ता दिखाया गया, एक उम्मीदें जगाई गई और नीलम देवी ने बिहार विधानसभा से राजद के अंदर साथ छोड़ा और जब स्पीकर का सीधे तौर पर वोटिंग होनी थी तो उन्होंने साथ छोड़कर अलग वो चुनाव लड़ने का उन्होंने माफ कीजिएगा, नीलम देवी स्पीकर के चुनाव के दौरान, वोटिंग के दौरान विपक्ष खेमे से उठकर सत्ता पक्ष में जा बैठी। उनको ये भय दिखाया, माफ कीजिएगा, उनको ये सपना दिखाया गया कि अगर आप सत्ता पक्ष में रहिएगा तो आपके पति जो जेल में बंद है, पूर्व विधायक अनंत सिंह, बाहर आ सकते हैं। दरअसल बिहार में भी राजद के जो विधायक तोड़े गए थे उनके सामने भी इसी तरीके की परिस्थिति थी। विधानसभा में स्पीकर के बहुमत फ्लोर टेस्ट के दिन स्पीकर के चुनाव के वक्त विपक्ष के विधायकों को इसलिए तोड़ लिया गया कि उनको भी एक रास्ता दिखाया गया, एक सपना दिखाया गया कि अगर आप सत्ता पक्ष के तरफ आ जाइएगा तो फिर आपके परिवार के लोग जो जेल में बंद हैं या फिर जिनको वापस जेल जाने का शंका या फिर जिनके ऊपर संकट का बादल मंडरा रहा वो संकट के बादल छट सकते हैं, या जो जेल जाने वाले लोग हैं वो इस दायरे से बच जाएंगे। नीलम देवी, पूर्व विधायक अनंत सिंह की पत्नी, अनंत सिंह जेल में, नीलम देवी को ये उम्मीदें, ये सपना दिखाया गया कि वो जल्द ही बाहर आ सकते हैं। सरकार उनके खिलाफ जो चार्जेज लगाई हुई है उस चार्जेज को अगर हटा लेती है तो उनकी रिहाई का रास्ता साफ हो सकता है। नीलम देवी ने राष्ट्रीय जनता दल को छोड़ के जेडीयू और बीजेपी के साथ बैठना मुनासिब समझा, अपना बेहतर भविष्य समझ के वो घर बदल ली। चेतन आनंद अपने पिता को लेकर, परिवार को लेकर, हालांकि वो गए तो अलग बात है निकली। प्रहलाद यादव आरजेडी के विधायक हुआ करते थे, पुराने विधायक, उन्होंने अब तक अपने कारणों का खुलासा तो नहीं किया, लेकिन जो जानकारी है कि उनके ऊपर भी कई ऐसे आरोप थे जिससे वो बचने के लिए उन्होंने पाला बदल लिया। लेकिन uttar pradesh के अंदर गायत्री प्रजापति को जेल से बाहर निकालने के शर्त पर उनकी पत्नी महाराजी देवी, महाराजी गायत्री प्रजापति ने सीधे तौर पे वोटिंग के दिन पहुंची ही नहीं विधानसभा।
आठवां वो विधायक, सात पहले से बागी थे जो चेहरे सामने थे और आठवां वो थी, तो आठ विधायक जो akhilesh के टच में नहीं, akhilesh के साथ बागी हो गए। इस बीच ऑपरेशन लोटस सफल रहा। ऑपरेशन लोटस uttar pradesh के बाद सीधे तौर पर हिमाचल में हुआ और हिमाचल के साथ तमाम तस्वीरें जो निकल के सामने आई। इस बीच जो खबर निकल के सामने आई कि CBI ने सम्मन भेज दिया akhilesh को। ये सीधे तौर पर जो एक्शन किया गया है वो बता रहा है कि एक्शन इतनी आसानी से इंडिया गठबंधन के अंदर शामिल नेताओं को खुलकर बोलने की आज़ादी नहीं देता है, और 2024 के चुनाव में लड़ने की आज़ादी नहीं। और अगर akhilesh प्रसाद, अगर akhilesh yadav को चुनाव के पहले गिरफ्तार किया जा सकता है तो क्या कुछ हो सकता है, पूरा uttar pradesh का सियासत बदल जाएगा। अगर akhilesh को अगर भ्रष्टाचारी घोषित कर दिया जाता है, tejashwiyadav को जिस तरीके से भ्रष्टाचारी घोषित किया गया, हेमंत सोरेन को भ्रष्टाचारी घोषित किया गया, अरविंद केजरीवाल को भ्रष्टाचार में संलिप्त बताया गया, इस प्रकार अगर uttar pradesh के अंदर भी सबसे बड़े विरोधी चेहरे को, विरोध, विरोधी दल के नेता को अगर तोड़ दिया जाए, फोड़ दिया जाए, डैमेज कर दिया जाए, तो फायदा अंत में बीजेपी को होगा। तो ये पूरी रणनीति है कि तेजस्वी, हेमंत, केजरीवाल के बाद अब फिर से akhilesh का नंबर। अब इस सम्मन का बाद, सम्मन का जो है, इसका जवाब akhilesh किस तरीके से देते हैं वो देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल बीजेपी उन तमाम कवायदों में जुटी हुई है जिससे 2024 के लोकसभा चुनाव को हर हाल में जीता जाए, चाहे वो तरीका राजनीतिक तौर पर सही हो, लोकतांत्रिक तौर पर सही हो, या फिर अंतरात्मा की आवाज पर वो सही बनाई जाए।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.